Hello friends, आज के इस वीडियो में यहाँ पे value find out करने चारे है x का जिसमें से distance 2 point के बीच कर दिया गया 10 units तो यहाँ पे distance P, Q के बीच कर 10 units यह दिया गया है तो यहाँ पे P और Q, ठीक है तो यहाँ पे एक formula पता ही होगा distance of P, Q होता है, root under x2 minus x1 का whole s square plus y2 minus y1 का whole s square यह होता है और यहाँ पे distance of P, Q यह दिया है 10 units तो यहाँ पे 10 अब यहाँ पे यह वे लोचो टर्म होता है यहाँ पे लिख देता है P, 4 minus 5 है Q, 12, x है ठीक है, तो इसको कहते है x1, यह वाले टर्म को x2 यह वाले टर्म को y1 यह वाले टर्म को y2 तो x2 minus x1 तो x2 जो है 12 है और x1 जो है 4 है इसका square plus y2 y2 की जगा x है और y2 की जगा minus 5 है का square अब देखिए, रूट को हटाने के लिए square कर देता है ठीक है तो यह रूट को यहाँ पे हम square कर देते हैं तो 10 का square कर दी है उसके बाद यहाँ पे भी square करेंगे तो 12 मैनस 4 यह होगया 8 square उसके बाद यहाँ पे x यह minus bracket minus तो minus into minus यह plus हो जाएगा उसके बाद दोनों तरफ square कर रहे है ठीक है तो इसके तरफ square किया तो यह hundred होगया square इसलिए क्योंकि क्योंकि यहाँ पे root को अड़ाएंगे जैसे 8 square तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा एक चीच कर जाते है 8 ती हो जाएगा 8 का square 64 उसके बाद x plus 5 का whole square है तो यह a plus b के whole square पे बैट रहा है तो यहाँ पे a plus b का whole square पे बैट रहा है तो इसको हम लिख सकते है a square plus b square plus 2ab तो a square मतलब x square b square मतलब 25 25 2ab 2 into x into 5 अब देखिए यहाँ पे root को हटा रहे है तो root को हटाते हैं तो 1 by 2 होता है और यह पहले से उपर 2 मौझ होता है तो 2 to cancel हो गया उसके बाद यह 100 उसके बाद यहाँ पे x square उसके बाद यहाँ पे 2 into x into 5 तो यह हो गया 10x उसके बाद 64 plus 25 अब ऐसा कर रहा है यह बाद टर्म को इधर move करा रहे हैं तो x square यह हो गया 10x 64 plus 25 यह दुनों को add करेंगे तो 4 plus 5 यह 9 6 plus 2 यह 8 तो यह हो गया 89 इसको ब्रावर यह plus है ब्रावर किधर दे जाएंगे तो यह minus में convert जाएगा यह 0 उसके बाद अब करना है x square यह 10x उसके बाद 100 में से 89 करेंगे यह plus में यह minus में है 3 हो गया 11 ठीक है 3 हो गया minus 11 equal to 0 अब इसको quadratic equation को solve कर लेता है तो quadratic equation को solve करने के लिए यह पहला term है यह दुनों को multiply करना परेगा तो यहाँ पर x square into minus 11 ती हो जाएगा minus 11 x square अब 10x को ऐसे break करना है कि subtract करने के बाद 10x आना चाहिए और इसको इसको multiply करने के बाद minus 11 x square आना चाहिए तो subtract किये 10x को दिये यह दुनों को subtract करेंगे तो 10x आएगा और 11 x into minus x करेंगे तो minus 11 x square आएगा तो इसको हम लिख सकते है 11 x minus x minus 11 equal to 0 x कॉमन लेंगे तो x plus 11 minus 1 कॉमन लेंगे x plus 11 equal to 0 x plus 11 x plus 11 दुनों में है इसको कॉमन ले लिए x minus 1 equal to 0 इसको इसका relationship एक बार 0 के साथ इसका relationship 0 के साथ दुनों का relationship 0 के साथ बैठाना है तो यहाँ पे x plus 11 equal to 0 और x minus 1 equal to 0 x equal to 0 minus 11 x equal to minus 11 यह answer x equal to 0 plus 1 x equal to 1 यह answer तो यहाँ पे इसी तरह से value find किया जाता है और x का value निकाला जाता है तो यहाँ पे अगर distance दिया गया है तो distance पहे लिख लेंगे distance pq का distance है 10 units ठीक है उसके और distance formula जो होता है x to minus 1 का whole square y2 minus y1 का whole square उसके बाद इसके 10 units जो दिया है 2 pq का distance है तो 10 यहाँ लिखती है उसके बाद p और q का जो है p का value 4 minus 5 q का 12 x तो यह वाले को x1 कह दिया है यह x2, यह y1, यह y2 ठीक है तो x2 minus x1 का दोनों को ले लिए है उसके आद y1, y2 को ले लिए है उसके आद formula बढ़ाने के बाद आराम से x का value निकल गया तो मैं ऐसा करता हूँ कि यह video आपको समझ में आगे होगा तो आज की video में इतने ही मिलते है नए video में नए topic के साथ thank you